नमस्ते बच्चों, अभी सेकेंड पार्ट का दूसरा पॉइंट हम देखेंगे। प्रश्नों के उत्तर, शब्दार्थ, भाषा की बात। सेकेंड बिंदु, इन शब्दों को अलग कीजिए और लिखिए। यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, लकड़ी के बारे में और अन्य वस्तु के बारे में। उन शब्दों को पढ़िए और उनको अलग अलग करके लिखिए। लकड़ी से बनी वस्तुएं, अन्य वस्तुएं। लकड़ी से कौन कौन सी वस्तुएं बनी होती है और अन्य वस्तुएं कौन सी होती है? खिड़की, गिलास, मेज, कलम, पंखा, बल्ला, किताब, कुर्सी, थैली, दरवाजा। इन शब्दों को हम लकड़ी से जो बने हैं उनको अलग करके लिखेंगे। लकड़ी से बनी वस्तुएं, अन्य वस्तुएं। लकड़ी से कौन सी कौन सी वस्तुएं बनी होती है? आइए देखिए इन शब्दों के अंदर। खिड़की, मेज, बल्ला, कुर्सी, दरवाजा। तो इन शब्दों को हम यहाँ पर लिखेंगे जहाँ लकड़ी से बनी वस्तुएं लिखा हुआ है। अन्य वस्तुएं कौन सी है? ग्लास, कलम, पंखा, किताब, थैली, यह अन्य वस्तुएं हैं। अब हम बात करेंगे भाषा की बात। भाषा की बात में ग्रामर। समझो, पढ़ो। यहाँ पर एक पेड़ लिखा है, एक पेड़ अनेक पेड़, यानी कि एक ही पेड़ होता है और अगर बहुत सारे पेड़ होते हैं तो उसको बोलते हैं अनेक पेड़। उसी तरह से एक फूल अनेक फूल, एक घर अनेक घर। नेक्स्ट, निम्न संकेतों के आधार पर पेड़ के बारे में लिखिए। यहाँ पर कुछ संकेत दिए गए हैं और कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके बारे पेड़ के बारे में हमें यहाँ पर पांच बिंदु लिखने हैं। पेड़, पत्ता, पेड़ के ऊपर पत्ते लगते हैं। फूल, पेड़ में फूल लगते हैं। पेड़, शाखा, पेड़ की शाखाएं होती है। पेड़, तना, पेड़ का एक तना होता है। पेड़, फल, पेड़ से हमें फल मिलते हैं। आज का हमारा पाठ यहीं समाप्त हुआ। नमस्ते।